नमस्कार, आप देख रहे हैं The Bihar Top. मैं हूं aadesh puri. BPSC उनहत्तरवीं कंबाइंड सिविल सर्विसेज को लेकर एक काफी अहम सूचना है। आपको बता दें कि 33 पद जोड़े गए हैं, यानी कि जो सिविल सेवा के लिए परीक्षा के लिए 27 जून को नोटिफिकेशन जारी किया गया था, 15 जुलाई से फॉर्म फिलअप होने वाला था, उसमें 33 सीट और ऐड किया गया है। और आपको बता दें कि सबसे महत्वपूर्ण इसमें खबर है कि 19 DSP के लिए पद जोड़ा गया है, जिसमें गृह विभाग के 17 DSP के लिए है और 2 गृह विभाग के परिचालन DSP के लिए है। इसके साथ साथ अन्य परीक्षाओं में भी, अन्य सेवाओं में भी आ, जोड़े गए हैं पद, यानी कि कुल 33 जो है वो पद जोड़े गए हैं और काफी अच्छे पद हैं। आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन जो जारी किया गया है bpsc के द्वारा, जिसमें यह कहा गया है कि जो उनहत्तरवीं संयुक्त प्रारंभिक परीक्षा के लिए 27 जून 2023 को विज्ञापन प्रकाशित करते हुए सुयोग्य उम्मीदवारों को दिनांक 15 जुलाई 2023 से ऑनलाइन आवेदन भरने के लिए आमंत्रित किए गए हैं। विज्ञापन प्रकाशन के उपरांत एकीकृत उनहत्तरवीं जो परीक्षा है उसके प्रतियोगिता परीक्षा के माध्यम से नियुक्ति हेतु विभिन्न विभागों में कुल 33 रिक्तियों की अधियाचना प्राप्त हुई है, जिसे उक्त प्रतियोगिता परीक्षा में के रिक्तियों में जोड़ दिया गया है। विज्ञापन प्रकाशन के पश्चात प्राप्त रिक्तियों की आरक्षण कोटिवार विवरणी निम्न प्रकार है, जिसमें आप देख सकते हैं सबसे ऊपर जो है वो DSP के लिए है। DSP के लिए 17 कुल सीट है, जिसमें 4 महिलाओं के लिए आरक्षित है। फिर से बता दें, काराधीक्षक इसमें 4 पद हो गए हैं अब, और सहायक निबंधन सहयोग समितियां एवं समकक्ष इसमें कुल पद जो है अब 7 हो गए हैं, यानी कि जो उनहत्तरवीं जो उनहत्तरवीं जो प्रारंभिक पीटी परीक्षा होने वाली है, उनहत्तरवीं जो है उसमें 30 पद जो है कुल, जिसके बारे में ये दिया हुआ है। उसके बाद संशोधन पद की, संशोधित पद की स्थिति के बारे में कहा गया है कि अधीक्षक मद निषेध उत्पाद एवं निबंधन में इसमें बता दें आपको कुल 5 पद हैं, जिसमें एक महिला के लिए आरक्षित है। इसके साथ साथ बता दें कि पुलिस उपाधीक्षक परिचालन इसमें 2 पद हो गए हैं, जिसमें से एक महिला के लिए आरक्षित है। इसके साथ साथ बताएं आपको हम कि बाल विकास परियोजना पदाधिकारी यानी सीडीपीओ, इसमें उम्र सीमा की गणना जो है वो 1 अगस्त 2022 से होगी। वही वित्तीय प्रशासनिक पदाधिकारी एवं समकक्ष वित्त विभाग के लिए उम्र सीमा की गणना 1 अगस्त 2016 से होगी। अब बता दें आपको कि ये दिया हुआ है नोटिफिकेशन में कि अब एकीकृत उनहत्तरवीं संयुक्त प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा के अंतर्गत रिक्तियों की कुल संख्या तीन सौ उनासी हो गई है। दिनांक 27 जून 2023 को प्रकाशित विज्ञापन को इस हद तक संशोधित समझा जाए तो 17 बता दें आपको कि DSP के पद जोड़े गए हैं। ये सबसे महत्वपूर्ण पद है, क्योंकि bpsc देने का मतलब है छात्रों का बस दो ही पद के लिए सबसे ज्यादा चार्म रहता है, झुकाव रहता है, एसडीएम और DSP. लेकिन जब 27 जून को नोटिफिकेशन जारी हुआ तो DSP और एसडीएम के लिए सीट नहीं था, एसडीएम के लिए अभी भी नहीं है, लेकिन 17 DSP के पद जोड़े गए हैं। ये काफी ही अच्छी खबर है छात्रों के लिए। और एक मायूसी आ गई थी कि जो प्रीमियर पोस्ट है वो उनहत्तरवीं में नहीं है, जबकि कंबाइंड परीक्षा हो रही है, तो उसमें थोड़ा बहुत जो है छात्रों को राहत मिला है कि सत्रह तैतीस पद जो जोड़े गए हैं वो काफी अच्छे पद हैं, जिसमें से सत्रह जो हैं वो प्रॉपर DSP के हैं और दो DSP परिचालन के हैं, यानी कि 19 पद जो हैं वो DSP से संबंधित उनहत्तरवीं में होने वाले हैं। तो जितने भी कैंडिडेट हैं नोटिफिकेशन को आप देख लें और 15 से यानी कि परसों से इसका फॉर्म फिलअप होना है। अच्छे से आप जो भी दिशा निर्देश दिया गया है, नोटिफिकेशन जारी किया गया है, उसके एक एक बिंदु को पढ़ लें और खुद से जाकर साइबर कैफे में फॉर्म डालें, क्योंकि फॉर्म डालने में बहुत लोग गड़बड़ी कर देते हैं। शुभकामनाएं हैं आपको। आपकी परीक्षा 30 सितंबर को नियत की गई है और 30 सितंबर को परीक्षा हो जाएगी। इसके लिए आयोग ने आवासन यानी कि सिटिंग अरेंजमेंट के लिए सारे जिलों के जिलाधिकारियों को बहुत पहले ही पत्र भेज चुका है और 30 सितंबर को परीक्षा आपकी हो जानी है। तो एक सकारात्मक सुखद खबर है, 17 DSP के पद जोड़े गए हैं। तैयारी में आप लग जाएं, फॉर्म परसों अच्छे से फिलअप कर दे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, जो भी अपडेट होगा हम आपको देते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।